नमस्कार आप देख रहे हैं आज प्रकाईस टीवी मैं आलिशा चुनीजा आपके रिलाई हूँ पांच राज जोकी बड़ी खबरे पैंच पुकला के सेक्टर 19 में पैदल जा रही लड़कियों को दो मंचलों ने छेट दिया इसके बाद वहां मजूद पबलिक ने दोनों मंचलों की जम कर पिटाई की और पुलिस सो नमबर पर कोल करके पुलिस को गुला लिया सूचना पाकर मोके पर पहुँची पुलिस ने मामला दर्च कर दोनों मंचलों को गिरफतार कर लिया लेकिन लड़कियों का गुसा यही नहीं थमा उन्होंने जिपसी के अंदर बैठे मंचलों की फिर जूते चपल से पिटाई कर डाली भले काम में देरी ही सही लेकिन सोते हुए राजा जागे तो जी हां चंडिकड की कलोनी नमबर 4 में रह रहे लोगों के लिए खुश खबरी है इस्टेट दफ्तर में वीरवार सुबै कलोनी नमबर 4 के पुर्णवास योजना के लाभर्थियों की लिस्ट जारी कर दी है जिन लोगों ने special camp के दोरान state दफ्तर में आवेदन जमा कराये थे उनके record verify कर नाम public notice पर लगा दिये गए हैं जो लोग पुर्णवास योजना के तहट qualified कर रहे थे उनके नाम public notice में display कर दिये गए हैं योजना के तहट जिनके records verify नहीं किये गए हैं उनके नाम card दिये गए हैं हर्याना में चुनावी मोसम की शुरुआत हो चुकी है और अफसरवादी निताओं की party बदलना लगा हुआ है उन्हीं अफसरवादी निताओं के लिए हर्याना के स्वास्य मंत्रिया निल्विज ने कटाक्ष किया है उन्होंने कहा कि भाश्पा में आने का मतलब कोई निता यह ना समझे कि उसका यहाँ टिकेट पकी है निताओं को स्वय हित से उपर उठकर जनहित के लिए भाश्पा जुआइन करनी चाहिए रोतक में रेलवे की बड़ी लापरवाई गुरुवार को उस वक्त सामने आई जब यहाँ रोतक रेल ट्राट बारिश की वज़ा से दस चुका था और इस पर से एक्ता एक्सप्रेस ट्रेन गुजार दी गई गनीमत रही की हाथसा नहीं हुआ हाला कि बाद में जब पता चला तो अधिकारियों को इस बारे में सूचित किया गया फिर कहीं ट्रेनों का आवा गमन बंद किया गया कहते हैं लालच बुरी बला है क्या लालच इतना की जान की कोई कीमत नहीं ऐसे की ही एक मामला सामने आया है मोगा में गुरुवार को एक युवक की मोत करंट लगने से हो गई यह युवक पूरे 30 एकड का मालिक था बताया जा रहा है कि वह ट्रांसफॉर्मर से तेल चोरी कर रहा था जिसके चलते बिजली के जटके के साथ वह जमीन पर आनगिरा पास ही खड़ी उसकी एक गारी में 6-6 ड्रम भी रखे हुए थे लोगों की सूचना के बाद पुलिस से लाज को पोस्ट मॉटन के बाद परिजनों को सोब दिया है पंजाब में पुलिस प्रशासन में वीरवार को बड़े स्तर पर फेर बदल किया गया चंडिकर से जारी एक पत्र के मुताबिक प्रदेश में तैना 24 IPS और 5 PPS को तुरंत प्रभाव से नई जगा पर 4 संभाल लेने के निरदेश दिये गए हैं इस अबादला अदेश में 9 जिलोक से के SSP भी बदले गए हैं हमारा देश आधुनिक हो रहा है किन्तु हमारे देश में अन्विश्वास को लेकर लोगों की मानसिकता आज भी उसी स्तर पर जिंदा है अन्विश्वास के चकर में लोग बहुत कुछ गवाते हैं ऐसा ही एक मामला सामने आया है बिमार बेटे का इलाज करवाने तांतरिक के पास गई 42 वर्षिय महिला के साथ तांतरिक और उसके चेले ने बलादकार किया यह घटना सोलन की है इस गैंग रेप के दोनों आरोपियों को पुलिस ने पकड़ लिया है हिमाचल की निचली अदालतों में पक्षकारों को गवाँ पेश करने के लिए तीन से जादा मोके नहीं मिलेंगे हाई कोट ने मामले की सुनवाई को लेकर निचली अदालतों को यह अदेश दिया है अदेश में हाई कोट ने कहा कि यदि आवश्यक हो तो ही पक्षकारों को तीन से अधिक मोके दिये जा सकते हैं लेकिन संबंदित जज को ऐसा किये जाने के लिए ठोस कार्णों का उलेक अपने आदेश में करना होगा लोग सुबा चुनाव में करारी शिक्सत खाने वाले दिल्ली मुखे मंतिय अर्विन केजरीवाल की नजरे अब दिल्ली विधान सबा पे टिकी है महिलाओं के लिए मैट्रो मुफ्त के बाद अनुधिकरत कालोनियों में रहने वाले लोगों को बड़ा तोहफा मिलने जा रहा है मुक्यमंतिय अर्विन केजरिवाल का कहना है कि दिल्ली की सभी अंधिकरत कालोनियों को न्यमित करने की प्रक्रियाश शुरू होने जा रही है इससे करेब 60 लाग की अबादी को सीधा फायदा होगा न्यमित होने के बाद कालोनियों में रिजिस्ट्री हो सकेगी लोगों को उनके मकान का मालिकाना हक मिलेगा मेडिकल प्रवेश परिक्षाओं की तयारी कर रहे छात्रों को अब अलग-लग प्रवेश परिक्षा नहीं देनी होगी अब एम सहित अन्य मेडिकल कॉलेजों में प्रवेश के लिए सिर्फ नीट परिक्षा होगी केंद्रे कैबिनेट ने इससे संबंदित नैशनल मेडिकल कमीशन बिल को मंजूरी दे दी है इस बिल के संसब में पास होने के बाद NMC इंडियन मेडिकल काउंसिल का हो जाएगा प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी के अध्यक्षता में बुद्वार को हुई कैबिनेट बैठक में यह फैसला लिया गया आज के लिए इतना ही आगले बार फिर लोटेंगे पांच राज जोकी बड़ी खबरों के साथ ताजा अपडेट्स के लिए अर्थपरकास ट्रीवी को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें